शुक्रवार को रानी दुर्गावती शोध संस्थान की बैठक आयोजित की गई इस बैठक में महत्वपूर निर्णा ले गए जिसमें वीरांगना रानी दुर्गावती का 500 वा जन्म वर्ष 5 शती समारहों के रूप में मनाते हुए डुमना हवाई अड्डे का नाम रानी दुर्गावती के नाम पर किये जाने की मांग की गई साथ ही I.C.S.S.R. और I.C.H.R. से संबंधित शोध पर योजनाएं तयार कर अकादमी कारेकर ने योजना पर सहमती बनी जबलपूर में होली के दिन वर्दी में डान्स करने पर सहयक जिला आबकारी अधिकारी को निलंबित कर दिया गया है जिला निर्वाचन अधिकारी दीपक कुमार सकसेना के प्रतिवेदन पर आबकारी आयोक्त ने यह करवाई की है मामला माढोताल थाना के करमेता के पास शराब दुकान का है आबकारी अधिकारी का वर्दी में डान्स करते हुए वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हुआ था वीडियो सामने आने के बाद यह करवाई की गई रमजान का पवित्र महीना चल रहा है इसलाम धर्म को मानने वाले इस पवित्र महीने में 30 दिन का रोजा रखकर खुदा की अबादत करते हैं रोजे के 18 दिन जुमा को विधायक लखन घंगोरिया द्वारा फूटा ताल में रोजा अफ़तार का आयोजन किया गया रोजा अफ़तार में मुख्य रूप से मौलाना मुफ्य आजम और विधायक लखन घंगोरिया दिन इशादव शामिल हुए आम अफ़तार के बाद मुल्की हिंदुस्तान के लिए अमन चैन की दुआएं मांगी गएं हमारी संसकर्थी परमपरा, कौमी एक जहदी हमारे बुजर्गों की धरोहर है जो हमको बरासत में मिली है हमारे बुजर्गों की ये धरोहर इसी एक जहदी के साथ कायम रही आए ऐसा प्रयाद सब का होता है इवादत में सबकी सलामती की दुआ के साथ साथ देश की एकता खंडता और सर्व भौमकता के लिए भी दुआएं होती है मैं तमाम रोज़दारों को आज के से दिन के लिए नमन भी करता हूँ बिगत 32 साल से यह आयोजन किया जा रहा है रोज़ा अपतार का और मैं समझता हूँ कि जहां लोग कहते हैं नफरत फैलाने की वहाँ वहाँ हमेशा से जो कांग गांदी वादी विचारधारा का व्यक्ति होता है वो महबत फलातर है और इसमें सभी वर्ग के लोग, सभी दर्मे के लोग इस रोज़ा अपतार में हमारे समलित होते हैं यही हमारी देश की एकता खंडता का प्रतिक है यही हमारी भारती शंसकिती है आगामी दिनों में होने वाले लोग सभा चुनाव और तयोहारों को ध्यान में रखते हुए कानूर और शांती व्यवस्था बनाए रखने के उद्देश से जबलपूर में पुलिस प्रशासन ने फ्लैग मार्च किया पुलिस अधिक्षक आदित्य प्रतापसी के नेतरतु में गढ़ा, CSP देविंदर प्रतापसी हैं और थाना गढ़ा का बाल ने समविदंशी लक्षेत्रों में पैदल फ्लैग मार्च किया गया ये थाना गढ़ा छेत्र में ये प्रतापसी कमपनी अवंटी थी है अगामी चिनाओ के लिए थाना रांजी में जल शोधन सैयंत्र के सामने एकसिडेंट होने की सूचना पर पुलिस पहुंची घटना इस्थल का जायजा लिया शीमती रानी जैन उम्ब चालिस वर्ष निवासी ने बताया कि राज को तेस गती में आईकार उसकी दुकान की बास बली तखत को तोड़ते हुए ईश्वर सी पंजाबी के उपर से गाड़ी चढ़ा दी इश्वर सी प ुद्धन सEMAेंत्र के पास एक व्यक्ति फुटपात पर सोया हुआ था उसके ओपर वो ठोकान म आरदी गई जिससे उस ब्यक्ति के मौकी में पर मिर्ट्तियों हो गई पंच्रामा मर्ग कर लिया गया है और पोस्पाटम कराया जा रहा है कार जब्त कर ली गई है और पोस्पाटम रिपोट के बाद कार चाला के खिलाब वैधानिक करवाई की जाए